हेलो व्यूअर्स, इस वीडियो में मैं बात करूंगा LG G8x ThinQ जो मोबाइल है उसमें File Manager को आप कैसे ढूंढेंगे। तो कभी-कभी हम लोग क्या करते हैं कि लैपटॉप से या किसी जगह से हम लोग कुछ डेटा ट्रांसफ़र करते हैं अपने मोबाइल में, और उसके बाद हम लोग नॉर्मली जो फाइल्स होता है उसमें जाके उसको खोल के फिर यूज़ करते हैं अपने हिसाब से। मगर ये जो LG G8x mobile है इसमें आपको नॉर्मली किसी जगह पे File Manager नहीं मिलेगा। अब इधर हर जगह पे ढूंढ के देख लेना, इसमें File Manager आपको नहीं मिलेगा। तो मैंने क्या किया था, मैंने लैपटॉप से एक पीडीएफ फाइल को ट्रांसफ़र किया था इंटरनल मेमोरी में। तो उसके बाद वो उसको मैंने खोजने का बहुत कोशिश किया, मिला नहीं। जैसे मैं गैलरी में गया तो गैलरी में डाउनलोड वगैरह सब जगह पे मैंने चेक कर लिया, किसी भी जगह पे वो नहीं मिल रहा था। तो उसके बाद मैंने क्या किया, जो एडोब एक्रोबैट है उसको इंस्टॉल किया। तो उसको बाय डिफ़ॉल्ट वो क्या करता है, जितना भी आपका पीडीएफ फाइल है वो सब वो एक्सेस कर लेता है। तो उसमें जाके फिर मैं फाइल में क्लिक किया तो ऑन दिस डिवाइस में गया। जाने के बाद मैंने जे ओ ये पी एच डी थीसिस को ट्रांसफ़र किया था लैपटॉप से, तो वो मुझे इधर दिखा। फिर उसको मैं खोल के यूज़ किया। तो बाकी जितना भी व्हाट्सएप से फ़ाइल डाउनलोड किया था तब सब इधर मिल गया मुझे। तो मगर मैं फिर भी ढूंढता रहा कि जो File Manager है वो मुझे कहाँ पे मिलेगा। तो बहुत ढूंढने के बाद फिर भी मुझे नहीं मिला। फिर मैंने क्या किया, फिर मैं मुझे एक जगह पे जाके वो फाइनली मिला। तो आपको भी अगर ये चीज़ को लेके प्रॉब्लम है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो आपको पहले क्या करना पड़ेगा, पहले आपको सेटिंग्स में जाना पड़ेगा। तो आप सेटिंग्स में जाइए। तो सेटिंग्स में जाने के बाद इधर आप नीचे आइए। तो नीचे आने के बाद स्टोरेज बोल के एक ऑप्शन मिलेगा, इंटरनल स्टोरेज, क्योंकि मेरे ये मोबाइल में अभी कोई एसडी कार्ड नहीं है, सिर्फ इंटरनल मेमोरी ही है। तो उसमें मैंने गया, जाने के बाद एक्चुअली उधर जाके आपको दिखाई देगा कि अभी fifty eight point five four G B use है और बाकी सेवेंटी जी बी करीब फ्री है। तो इसमें आप देखिए इमेज वीडियो बोल के ये सब चीज़ें, तो इसमें एक जगह पे फाइल्स बोल के है। तो आप ये फाइल्स में आएंगे तो उसके बाद जैसे फाइल्स है इसको मैं जस्ट वंस कर देता हूँ। तो उसके बाद आपको इधर पे सारा डिटेल्स मिलेगा कि डाउनलोड, गैलरी, मूवीज़, जितना भी इधर फाइल्स हैं सब आपको जैसे नॉर्मली फ़ोन में File Manager होता है या नॉर्मली फ़ाइल के नाम पे रहता है उस तरह का आपको सारा आइकॉन दिखेगा, फोल्डर दिखेगा। तो इधर देखिए जैसे मैंने वो पीडीएफ को ट्रांसफ़र किया था इधर वो दिखाई दे रहा है। तो ये वीडियो आपको अगर अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.